जई एशू की मैं हूँ प्रियंकर आमोर और आप देख रहे हैं रेडियो वेतासीश्यक की हिंदी सर्वेस कलीसे समचार में आप सभी का स्वागत है कलीसे समचारों में प्रमुख है युत ग्रस्त विश्व में पॉफ रांसिस की शांती की अपील केरल में इसाई प्राथना सभा में बम विस फोटो में एक की मौद चर्च ने करनाटक में हिजा प्रतिबंद में डील का स्वागत किया कैथलिक स्कूल चात्रों को शांती निर्माता की रूप में प्रसक्षित कर रहा है कूवे में मिला प्रोहित का शव धर्म प्रांथ सदमे में चर्च ने प्रातना सभा के दोरान विस फोटो की निंदा की अग जानते समाचार विस्तार से युद ग्रेस्ट विश्म में पॉफ रांसिस की शांती की अपील पॉफ रांसिस ने क्रिस्तियों को भायचारे की उपहार के लिए प्रातना करने के लिए अध्यात्मिक रूप से प्रिरित किया है अपने पर्मा धक्षि कारेकाल के पूरे 10 वर्षों में पॉफ रांसिस ने बार बार विश्वासियों और अन्य धर्मों के लोगों से शांती के अनमोल उपहार के लिए प्रातना और उपवास के दिन समर्पित करने का वहन किया है उपवास और प्रातना एक सईयोजन जहां एक दूसरे को पारसपरिक रूप से बोजन देता है जीवन की दंचरिया में एक विराम पैदा करता है और एक ऐसे आसन को प्रोसाहित करता है जो स्वीकारी के लिए खुला है तैवान में प्रोहित की राष्टी सभा एयोजित सहबागिता का समय है धर्मादक्ष ने कहा यह अध्यात्मिक साज़ेदारी और कलीस्य और लोगों की सेवा में अपने पास्टोरल उत्साहों को नमीनी करत करने का भी एक अफसर है केरल में इसाई प्राथना सभा में बम विस्फोर्ट में एक की मौत केरल में इसाई प्राथना सभा के दोरान कम से कम तीन बम विस्फोर्ट हुए जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई और 36 अन्य लोग खायल हो गए कोची के बंदरगा शहर के पास कला मासेरी के एक सम्मेलन केंदर में 2000 से अधिक लोग तीन दिविसी यहोवा के साक्षी के प्राथना सभा में भाग ले रहे थे जब विस्फोर्ट से भीड में विस्फोर्ट हो गया केरल के पोलिस महानिदेशक दरवेश साहिब ने संबादाताओ से कहा सुबह लगबग 49 पे जमरा इंटरनेशनल कंवेंशन सेंटर में एक विस्फोर्ट हुआ जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई और 36 लोगों का इलाद चल रहा है प्रेस ट्रेस्ट ओफ इंडिया समाचार इजंसी ने बताया कि कंवेंशन सेंटर के अंदर कम से कम तीन विस्फोर्ट हुए थे चर्च ने करनाटक में हिजा प्रतिबंद में धील का स्वागत किया कैथलिक अधिकारियों ने करनाटक राजी की द्वारा पारंपरिक हिजा पर प्रतिबंद में धील देने और मुस्लिम महिलाओं को सरकारी भरती परिक्षाओं में बैठने के दौरान इसे पहनी की अनुमती देने का स्वागत किया है करनाटक कैथलिक विशप काउंसिल के प्रवक्ता फादर फास्टिन लुका स्लोबो ने कहा ऐसे किसी प्रतिबंद की कोई अवशक्ता नहीं थी और हमें खुशी है कि वर्तमान सरकार ने इसमें धील देने के लिए एक कदम उठाए है यह निर्ने 22 अक्टूबर को एक समीक्षा बैठक में लिया गया जिसमें करनाटक राजी की मुखि मंतरी सिद्धा रमया और उचिसिक्षा मंतरी एमसी सुधारकर जो सत्ता रूर कॉंग्रेस पार्टी से है ने भाग लिया कैथलिक इसकूल चात्रों को शांति निर्माता की रूट में प्रस्ख्षत कर रहा है हिंदु बहुलक में बढ़ती अवसाहिशुन्टा की खबरों के वीच तमिलाडू में कैतलिक स्कूल ने अंतरधार्मिक सदभाव को बढ़ावा देने के लिए छात्रों को प्रसिक्षित करने के लिए कारिकरम शुरू किया है दक्षिन तमिलाडू इरोड जिले के सेंट जोसफ हायर सेकेंडरी स्कूल के प्रिंसिपल फादर मार्क मोनफोर्ट ने कहा इसका उदेश चात्रों को शांती निर्माता की रूप में प्रसिक्षित करना है ताकि वे अपने दोस्तों परिवारों और पडोस के भी सदभाव का संदेश फैला सके जिले के दो कैतलिक स्कूलों ने सेंट जोसफ से हाथ मिला है मौनफोर्ट ने कहा पहले ही इसाई हिंदू और मुसलिम प्रसिक्षित चात्रों को प्रसिक्षित चात्रों ने 25 अक्टूबर को सेंट जोसफ स्कूल में शांती निर्माता की रूप में यु प्रेंपूर के पल्ली प्रोहित फादर रजत एका कशाव 27 अक्टूबर की सुबह पल्ली परिसर के कुवे में मिला था। इसमें कहा वरिष्ट प्रोहि शायद गलती सी कुवे में गिर गए होंगे। प्रेंशल जाच के माध्यम से दोश्यों को न्याएक के कटगरे में लाया जाए। केरल के वानेजिक राजधानी कोची के पास कलामे सेरी में इसाई समों के कन्वेंचन सेंटर में तीन विस्पोर्ट हुए। इसी के साथ कली से समाचा समाप्त हुए। अगले बार फिर मुलाकात होगी नए खबरों के साथ नमस्कार। रेडियो वेरितास एशिया आप ले लेकर आए हैं आर्वे मोबाल एप। आर्वे मोबाल एप पर हमारे विबन प्रकार के कारिक्रमों का लाब लें। हम से जुड़ें और एशिया इसायत की अवाज का हिस्सा बनें। आज ही एप स्टोर एबं प्ले स्टोर से आर्वे मोबाल एप डाउनलोड करें।